नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Khari_Khari और मैं हूं आपके साथ मानसी। आज बात होगी Khari_Khari में कांग्रेस की तैयारी की, कांग्रेस की लोकसभा सीट की, जो लोकसभा चुनावों के लिए उन्होंने सीट की पहली लिस्ट जो है जारी करने ही वाली है और उसी लिस्ट पर आज हम चर्चा करेंगे। आपको बता दें कि जो है कल मीटिंग हुई थी, कल आपको बता दें कि सीईसी की मीटिंग हुई थी जिसमें जो है कांग्रेस के उम्मीदवारों के जो नाम है उन पर मोहर लग चुकी है, बस उनकी घोषणा होनी बाकी है। जिसमें से मैं आपको बता दूं कि एमपी से जो है नकुलनाथ का नाम जो है लिया जा रहा है, वो छिंदवाड़ा से लड़ सकते हैं उम्मीदवार के लिए लोकसभा चुनाव के लिए। इसके साथ में जो है कांतिलाल भूरिया जो कि झाबुआ से, मीनाक्षी नटराजन मंदसौर से और अरुण यादव खंडवा से। और आपको बता दूं इसमें जो मुख्य नाम जो है, आ, कोशिश ये की जा रही है कि जो बड़े चेहरे थे उनको ही रखा जाए, जिसमें आपको बता दूं कि मैं आ, पूर्व मुख्यमंत्री अशोक गहलोत हैं और भूपेश बघेल हैं और कमलनाथ हैं, उनका जो नाम है उनको उम्मीदवार के रूप में लाया जा सकता है। आपको और बता दूं इसी लिस्ट पर आज बात करने के लिए, इसी मुद्दे पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं अमलेंदु उपाध्याय जी। उनका हम सबसे पहले स्वागत करना चाहेंगे। अमलेंदु जी, बहुत बहुत आपका स्वागत है स्टूडियो में। आपको बता दें कि अमलेंदु जी आज जो है कांग्रेस ने जो है अपनी पहली लिस्ट जो है जारी करने वाली है और ये लिस्ट बहुत ज्यादा दिलचस्प रहने वाली है क्योंकि कांग्रेस ने जो है इसमें पुराने चेहरों को रखा है, मतलब बदला नहीं है, जो नाम है वो निकलकर सामने आ रहे हैं, जिसमें देखा जा रहा है कि लोकसभा चुनावों के लिए उम्मीदवारों की लिस्ट जारी की गई है, जिसमें मैंने आपको बताया कि राहुल गांधी जो कि वायनाड से चुनाव लड़ सकते हैं। आप क्या कहना चाहेंगे इस पर?
देखिए, एक तो मानसी जी जो हम लोग पास सूचना है वो सूचना ये है कि ये लिस्ट आज या कल में जारी हो सकती है और कल देर रात तक जो है वो मंथन चला है सीईसी की बैठक में, मतलब उनकी सेंट्रल इलेक्शन कमेटी है, चुनाव समिति है, उसमें रात चला मंथन और तमाम क्षेत्रों से और तमाम एजेंसी, मतलब कांग्रेस ने अपने आंतरिक सर्वे भी करवाए कि कहाँ से कौन जीत सकता है, इसको लिया।
बिल्कुल।
दूसरा उन्होंने ये देखा कि गठबंधन जिन दलों के साथ हुआ है उनके साथ किसका तालमेल अच्छा हो सकता है, उनके कार्यकर्ताओं का किससे तालमेल हो सकता है। दूसरी जो महत्वपूर्ण उन्होंने क्राइटेरिया रखा वो ये रखा कि इस बार सीटें जीतना ज़्यादा है तो इस पर ध्यान रखा गया है। एडजस्टमेंट को जो किनारे किया गया है कि एडजस्टमेंट कर दिया है, अब एडजस्टमेंट की बात नहीं है, बात लक्ष्य ये है कि ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीत करके कांग्रेस को आना है और गठबंधन के सहयोगी हैं उनका किस तरीके से सहयोग लेना।
बिल्कुल।
तो ये दो तीन महत्वपूर्ण चीज़ें इसमें उन्होंने अपना इसको तय किया है। अब इसमें जो नाम आ रहे हैं, जैसे कुछ नाम तो आपने बता दिए, इसमें जो महत्वपूर्ण नाम आ रहे हैं उसमें जो बड़े नाम जिनको समझा जाता है कि मैदान में कांग्रेस उतारने जा रही है, उनमें दिग्विजय सिंह जो मध्य प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है, अशोक गहलोत जो राजस्थान के पूर्व मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है, इसी तरीके से कमलनाथ जो अभी तक बताया जाता है कि नानुकुर कर रहे थे कि उन्हें चुनाव नहीं लड़ना है, उनको भी कहा गया है कि नहीं आपको भी चुनाव लड़ना है, आप मध्य प्रदेश से आप अपनी सीट तय कर लीजिए, कहाँ से आपको लड़ना है।
हम्म। हम्म।
हालांकि उनके पुत्र नकुलनाथ का भी नाम है कि शायद वो छिंदवाड़ा से लड़ना चाहते हैं, लेकिन वहाँ ये चर्चा ही चल रही है कि नकुलनाथ को लाया जाए कि कमलनाथ को लाया जाए, इसको लेकर के भी अभी अंदर चर्चाएं चली हैं।
छिंदवाड़ा से, बिल्कुल।
तो वो क्या चीज़ें आएंगी वो सब सामने आ जाएंगी अभी जब उनकी लिस्ट आएगी।
बिल्कुल।
ये कई बड़े नाम जो है इस तरीके से आ सकते हैं। इसी तरीके से हो सकता है कि पंजाब से उनका सिद्धू का नाम और जो पूर्व मुख्यमंत्री चन्नी है उनका नाम भी हो सकता है कि उनको लड़ाया जाए। इस पर भी चर्चाएं काफ़ी ज़्यादा हुई हैं। तो मतलब पूरे देश भर से चर्चाएं हो रही हैं और कई बड़े नाम जो है इस मैदान में, चुनावी मैदान में आ सकते हैं कांग्रेस की तरफ से। और लक्ष्य ये है कि किसी भी तरीके से ज़्यादा से ज़्यादा सीटें जीत करके आना है और सीटें जीत के आने के लिए पैमाने क्या होंगे उस पर जो है चुनाव समिति ने चर्चा की है कि किस तरीके से कार्यकर्ताओं के बीच समन्वय बनाया जाए, मतदाताओं के बीच समन्वय बनाया जाए और जो जिन दलों के साथ गठबंधन हुआ है, सीट शेयरिंग हुई है इंडिया गठबंधन के दलों के साथ, उनके साथ भी जो है किस तरीके का समन्वय बने और इसको लेकर के आगे जाया जाए, ये एक महत्वपूर्ण क्राइटेरिया रखा गया है। और इसी को लेकर के अभी कई नाम जो है वो चर्चा में आ रहे हैं।
आ रहे हैं, बिल्कुल।
इनमें केरल से भी राहुल गांधी का नाम वायनाड से चर्चा में आ रहा है कि उन, उनका नाम आ सकता है।
बिल्कुल।
तो ये सारे नाम अभी चर्चा में हैं और ये आज या कल में इसकी पहली सूचना जो है वो पहली लिस्ट जारी हो सकती है। और जो पहली लिस्ट जारी होगी उसमें तमाम बड़े नाम जो है इस तरीके से आ सकते हैं और कुछ नए चेहरे भी इसमें आ सकते हैं।
जारी हो सकती है, आ सकते हैं,
मानसी जी,
बिल्कुल जी। जैसे कि हम बताएं कि छत्तीसगढ़ में अमलेंदु जी आ, कह रहे हैं कि इनके नाम हो सकते हैं, उम्मीदवारों की लिस्ट जो है आशंका जताई जा रही है कि इनके नाम हो सकते हैं। छत्तीसगढ़ से पूर्व सीएम भूपेश बघेल जो कि राजनांदगांव से लड़ सकते हैं। इसी के साथ में जो है पार्टी नेता ज्योत्सना महंत कोरबा से लड़ सकती हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे, ये जो नाम आ रहे निकलकर शिव डहरिया जी हैं और राजेश तिवारी, तो आप क्या कहना चाहेंगे नामों को?
देखिए, ये चारों नाम जो है छत्तीसगढ़ की राजनीति में कोई नए नाम नहीं है, महत्वपूर्ण नाम है ये चारों।
हम्म।
शिव डहरिया जो है वो तीन बार के विधायक हैं, मंत्री भी रह चुके हैं और जुझारू नेता रहे हैं, राजीव गांधी के समय से ही मजबूत नेता हैं वो शिव डहरिया।
बिल्कुल। हम्म। हम्म।
उनका नाम जो है आ रहा है कि शिव डहरिया को भी चुनाव लड़ने के लिए कहा गया है कि आप लोकसभा का चुनाव लड़िए।
हम्म।
इसी तरीके से जो कोरबा से आपने बताया कि ज्योत्सना महंत जो हैं, तो ये इस समय सांसद हैं, तो इनका इनका मतलब सांसद हैं तो इनका नाम भी है लड़ने के लिए और ये महत्वपूर्ण नेता वहाँ की छत्तीसगढ़ की हैं ज्योत्सना महंत।
हम्म।
इसी तरीके भूपेश बघेल पूर्व मुख्यमंत्री हैं तो वो भी चुनाव लड़ेंगे और ये दबाव है मतलब आला कमान जो है उसका कि जो बड़े नाम है वो सब चुनाव में जाएं ताकि कार्यकर्ताओं के बीच एक अच्छा संदेश जाए कि बड़े लोग जो हैं वो तमाम सब इस समय मैदान में हैं। 2019 के चुनाव में असल में और 2014 के चुनाव में कांग्रेस को नुकसान हुआ था, वो ये हुआ था कि कई बड़े नामों ने चुनाव लड़ने से इनकार कर दिया था और वो नहीं लड़े थे।
इनकार कर दिया था।
तो एक मैसेज ये गया, मतलब एक माहौल बना कि साहब कांग्रेस जो है कहीं हार रही है, क्या कांग्रेस के अंदर कोई कमजोरी है कि बड़े नाम जो है वो चुनाव नहीं लड़ रहे हैं या लड़ने से इनकार कर रहे हैं।
हम्म हम्म
तो अब ये जो है दबाव है आला कमान का कि तमाम बड़े लोग जो हैं, जिनके नाम बड़े हैं और जिनके पद भी बड़े रहे हैं और जिनका राजनीति में एक लंबा अनुभव है, वो सभी लोग इस समय लोकसभा चुनाव लड़ेंगे और वो अपनी सीटें तय करें। तो कई नामों पर चर्चा चली है, तो इस तरीके के नाम आ रहे हैं। छत्तीसगढ़ असल में वो राज्य है अभी जहां भारतीय जनता पार्टी ने सरकार बनाई है विधानसभा में, और भारतीय जनता पार्टी ने वहां आदिवासियों से जो वायदे किए थे वो सरकार बनते ही वो तमाम वायदे तोड़े गए हैं। इसी तरीके से वहाँ जो महिलाओं से वायदे किए गए थे वो तोड़े गए हैं। किसानों से जो वायदे किए गए थे, खासतौर से चावल की खरीद मूल्य को लेकर के जो वायदे किए गए थे वो वहाँ लागू नहीं हुए हैं।
हम्म।
तो छत्तीसगढ़ और दूसरा छत्तीसगढ़ वो राज्य भी है जहाँ से ग्यारह में से नौ सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास हैं अभी। तो भारत भारतीय जनता पार्टी से हिंदी पट्टी में किस तरीके से उसको शिकस्त दी जानी है, इसकी रणनीति पे कांग्रेस खास तरीके से काम कर रही है कि हिंदी पट्टी में ही भारतीय जनता पार्टी को जबरदस्त तरीके से पटखनी दे दी जाए। इस रणनीति पे चलते हुए कांग्रेस ने अपनी रणनीति बनाई है। तो इस रणनीति में कांग्रेस कितना कामयाब होती है ये सूची से भी मालूम पड़ जाएगा।
इस पर अमरेंदु जी एक सवाल करना चाहूंगी, जैसे कि भारतीय जनता पार्टी ने गलती करी कि उन्होंने जो है अभी लिस्ट जारी की थी तो उसमें उन्होंने क्या था, पुराने नाम जो थे उनको हटा दिया था पीछे, जिससे नाराजगी भी देखी गई थी और नए नामों को रखा गया था। वो नए नाम भी जो थे वो अपनी जो उम्मीदवारी है उसको वापस ले रहे हैं, वो मना कर रहे हैं कि हमें नहीं लड़ना है चुनाव। लेकिन यहीं पर कांग्रेस ने कह सकते हैं कि अच्छा पैतरा अपनाया है, जो पुराने चेहरे थे उन्हीं को रखा है, उन्हीं को लड़ा रहे हैं।
देखिए, इसमें इसमें जो महत्वपूर्ण बात है जो आपने भी कही कि भारतीय जनता पार्टी ने जो एक सौ पचानवे लोगों की अपनी सूची जारी की, एक तो पहले कि उन सूची जारी करने से पहले भारतीय जनता पार्टी ने अपने सहयोगियों से कोई बातचीत नहीं की, जो उसके सहयोगी गठबंधन के हैं, मतलब एनडीए राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन के सहयोगी जो हैं उनके साथ उसने कोई चर्चा नहीं की कि किसको क्या सीट दी जानी है।
हम्म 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 नहीं की। हम्म हम्म
आपने एक तरफा एक सौ पचानवे सीटों पर अपने उम्मीदवार घोषित कर दिए, यानी कि उन एक सौ पचानवे सीटों पर तो आप किसी भी तरीके की कोई बातचीत अपने सहयोगी दलों से करने नहीं जा रहे हैं, आपने एक तरफा वहाँ फैसला ले लिया। जबकि कांग्रेस ने अपनी कोई भी सूची जारी करने से पहले सहयोगियों से, तमाम सहयोगियों से बातचीत की है और सिर्फ बातचीत नहीं की है, लंबा जो है डिस्कशन चला है। बाकायदा कमेटी बनाई गई पांच लोगों की, जिसमें भूपेश बघेल थे, जिसमें सलमान खुर्शीद थे, अशोक गहलोत थे, मोहन प्रकाश थे और मुकुल वासनिक उसके चेयरमैन थे। उस कमेटी ने अपने सहयोगी दलों से तमाम स्तर पर बातचीत की, उनके नाम लिए गए कि आप किन सीटों पर लड़ना चाहते हैं, वहां पर सीट पर क्यों लड़ना चाहते हैं, ये भी चर्चा हुई। फिर कांग्रेस ने अपनी तरफ से वो लिस्ट दी कि हम इन सीटों पर लड़ना चाहते हैं और क्यों लड़ना चाहते हैं, ये भी बताया गया। उस पर लंबे डिस्कशन चले, कई कई दौर की बातचीत हुई और जब वो बातचीत अंतिम स्टेज पर पहुंची तब जाकर के बड़े नेताओं की बातचीत फिर हुई कि ठीक है इन सीटों को फाइनल किया जाता और वो सीटें फाइनल हुई। जैसा कि आम आदमी पार्टी के साथ गठबंधन की घोषणा हुई कि सीटों की सीट शेयरिंग हो रही है, समाजवादी पार्टी से सीट शेयरिंग की घोषणा हुई, वो पूरी एक प्रक्रिया पूरी करने के बाद वहां घोषणा हुई।
हम्म हम्म हम्म
उससे पहले कांग्रेस ने अपने कोई नाम जो थे वो घोषित नहीं किए। हालांकि आम आदमी पार्टी ने भी, समाजवादी पार्टी ने भी अपने बहुत से सीटों पर अपने नाम घोषित कर दिए थे, लेकिन वो जो घोषित किए थे वो उन्होंने कर दिए, और जो कांग्रेस के साथ गठबंधन हुआ उसके बाद जो सीट शेयरिंग का फॉर्मूला निकल करके आया, फिर वो कुछ चेंजेस उसमें होने हैं जो कुछ हुए भी होंगे। तो कांग्रेस ने बिना किसी अपने सहयोगी से बात किए हुए किसी भी सीट पर कोई घोषणा नहीं की है। तो और जो लोग भी टिकट मांग रहे हैं या जिन्होंने अपने आवेदन दिए हैं या जो लड़ना चाहते हैं, उनकी भी बारे में सूचनाएं जो है वो एकत्रित कांग्रेस ने अपने कई स्तर पर करवाई। संगठन से सूचनाएं अलग ली, अपनी एजेंसी लगा करके सूचनाएं अलग ली, उनका जो अपना एक अलग मैकेनिज्म है उस मैकेनिज्म के जरिए अलग से सूचनाएं ली और ये भी देखा कि किन मुद्दों पर लेकर के कहाँ हो सकता है। दूसरा ये भी विचार किया गया कि भारतीय जनता पार्टी कहाँ से किस व्यक्ति को टिकट दे रही है, टिकट दे सकती है, तो उसके मुकाबले हमारा कौन सा प्रत्याशी का मजबूत हो सकता है और क्या वहाँ के जातीय समीकरण हो सकते हैं, इसका भी इस बार बहुत तरीके से ध्यान रखा जा रहा है।
बिल्कुल।
दूसरा ये ध्यान रखा जा रहा है कि वहाँ महिलाओं की स्थिति क्या है, उस कॉन्स्टिट्यूएंसी में युवाओं की उसमें क्या स्थिति है, तो उनके साथ किस तरीके से हमारा कौन सा प्रत्याशी संवाद कर सकता है।
हम्म।
और जो कांग्रेस जिन मुद्दों को अभी तक उठा रही है, खासतौर से राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा के दौरान मुद्दे उठाए गए और भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान राहुल गांधी जिन मुद्दों को उठा रहे हैं, उन मुद्दों को लेकर के कांग्रेस किस तरीके से जनता के बीच जा सकती है और जो संबंधित वर्ग हैं जिनको संबोधित किया जाना है उनको किस तरीके से भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कांग्रेस जाकर के वहां अपनी बात कह सकती है और वह हमारा प्रत्याशी वहां किस तरीके से अपनी बात को रख सकता है। तो ये इस पे भी कांग्रेस ने इस कमेटी में जो चर्चा हुई है उसमें काफ़ी ज़्यादा ध्यान दिया है और उसी के अनुरूप उसने अपनी लिस्ट तैयार की है जिसकी की घोषणा आज या कल में हो सकती है।
बिल्कुल।
मानसी जी।
बिल्कुल। अमलेंदु जैसे अमलेंदु जी जैसे मैं बात करना चाहूँ कि राजस्थान की, तो राजस्थान में जो नाम निकलकर सामने आ रहे हैं उसमें ब्रजेंद्र ओला, अशोक चांदना और गोविंद राम मेघवाल, प्रमोद जैन भाया और मुरारी लाल, ये वो नाम है जो काफ़ी ज़्यादा कह सकते हैं कि राजस्थान में इनका अच्छा खासा दबदबा है और कह सकते हैं कि पुराने नाम हैं, इनको लिया गया है। तो आप क्या कहना चाहेंगे अगर इन नाम की घोषणा हो जाती है, क्योंकि कहा जा रहा है, अभी हम इसको कंफर्म नहीं कर सकते हैं।
देखिए, एक तो ये है कि जो राजस्थान से नाम आ रहे हैं उनमें ये नाम तो है ही, उसके साथ साथ अशोक गहलोत का नाम भी उसमें आ रहा है कि अशोक गहलोत को भी चुनाव लड़ाया जाएगा।
हम्म।
और आला कमान का कहना यह है कि बड़े लोग मतलब बड़े नाम जो हैं वो सभी चुनाव लड़ेंगे, तो उसमें सचिन पायलट को भी चुनाव लड़ाया जा सकता है, उसमें अशोक गहलोत को भी चुनाव लड़ाया जा सकता है, ये भी चर्चा है। दूसरा जो आपने नाम बताया उनमें प्रमोद जैन भाया जो है और गोविंद राम मेघवाल और तीसरा आपने क्या नाम बताया था,
हम्म। मुरारी।
मुरारी लाल, ये तीनों मंत्री रहे हैं तो और कई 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 बार के विधायक हैं, तो इसका मतलब कि इन लोगों की पहले से एक पकड़ क्षेत्र में अपने है, तो उसका जो है फ़ायदा कांग्रेस इस समय उठाना चाहती है। और जिस तरीके से अभी राजस्थान में कांग्रेस की सरकार मतलब हारी है, मतलब कांग्रेस वहाँ हारी है और बहुत कम उसके अंतर से हारी है एक तरीके से देखा जाए, मतलब अच्छा, मतलब राजस्थान का तो इतिहास ही है कि अगर वहाँ कोई सरकार हटती है तो फिर एकदम से वो तीस और पैंतीस पे आ जाती है और दूसरा एक सौ पचास पे पहुँच जाता है, इस तरीके की स्थिति।
हम्म हम्म। बिल्कुल।
लेकिन यहाँ कांग्रेस ने अच्छी मतलब टक्कर दी सभी क्षेत्रों में और हारी भी अगर कांग्रेस है तो एक, एक कहा जाए कि वो सत्तर के आसपास उसकी सीटें हैं। यानी कि जो स्थिति दुर्गति भारतीय जनता पार्टी की पिछले चुनाव में हुई थी जब कांग्रेस ने सरकार बनाई तो वैसी स्थिति या उससे पहले कांग्रेस की खुद की स्थिति जो हुई थी वैसी स्थिति नहीं रही। इसका मतलब कि कहीं ना कहीं कांग्रेस की राजस्थान की सरकार की योजनाओं को लेकर के राजस्थान की जनता में एक सकारात्मक सकारात्मक संदेश था। इसको इस तरीके से समझा जा सकता है कि यानी एंटी इनकम्बेंसी को कांग्रेस की उन योजनाओं ने काफ़ी हद तक पूरा किया था। तो कांग्रेस अब चाहती है कि जिस तरीके से राजस्थान में नई सरकार बनी है भारतीय जनता पार्टी की, और वहाँ वसुंधरा राजे सिंधिया को जिस तरीके से किनारे किया गया, किरोड़ी लाल मीणा को भारतीय जनता पार्टी में वहाँ किनारे किया गया, इसी तरीके से बाबा बालकनाथ को किनारे किया गया, दिया कुमारी को भी एक तरीके से कहा जाए वो किनारे ही किया गया, भले वो उप मुख्यमंत्री बन गई है लेकिन वो चूंकि दावेदार मुख्यमंत्री पद की थी तो उनको वहाँ किनारे किया गया, राज्यवर्धन सिंह राठौर एक तरीके से किनारे लगा दिए गए।
हम्म।
तो ये जिस तरह की चीज़ें हुई और पर्ची के जरिए जिस तरीके से वहाँ पहली बार के विधायक जो है वो शर्मा जी जो है उनको बना दिया गया है, तो ये जिस तरीके से वहाँ हुआ है तो कांग्रेस भारतीय जनता पार्टी के अंदर उठ रहे असंतोष को भी भुनाना चाहती है, ये एक तरीके से समझा जा सकता है। तो एक तरफ तो राजस्थान में भारत कांग्रेस की रणनीति ये है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो असंतोष उभर रहा है उसको किस तरीके से कैश किया जाए, और दूसरा ये कि अपने मजबूत प्रत्याशी उतारे जाएं और ऐसे प्रत्याशी उतारे जाएं जिनका पहले से जनाधार भी है और जिनकी पहले से लोकप्रियता भी है, ताकि लोकसभा चुनाव में, देखिए राजस्थान में तो सरकार जा चुकी है, अब वहाँ तो अभी तो कुछ होना नहीं है, पाँच साल के लिए सरकार है, पूर्ण बहुमत की सरकार है।
हम्म। हम्म।
तो अगर वहाँ राजस्थान विधानसभा में जो बड़े नाम हैं अगर वो आकर के चुनाव लड़ते हैं लोकसभा का, तो इसका इसका फायदा कांग्रेस को वहाँ भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ राजस्थान में कांग्रेस को मिलेगा। तो ये रणनीति वहाँ है और इसीलिए बड़े नामों की बात की जा रही है कि बड़े नाम जो हैं वो उनको विधानसभा से निकाल करके अब लड़ाया जाए लोकसभा का चुनाव। यहाँ देखिए उल्टी रणनीति एक तरीके से आप कह सकती हैं, मतलब भारतीय जनता पार्टी ने तो अपने तमाम बड़े नाम जो थे वो राजस्थान के विधानसभा चुनाव में लड़वा दिए थे, अपने सांसद लड़वा दिए थे, केंद्रीय मंत्री लड़वा दिए थे। तो किस लिए लड़वा दिए थे कि वहां विधानसभा में उसको कुछ फायदा मिले। यही रणनीति अब वो भारतीय जनता पार्टी को उल्टी पड़ रही है, क्योंकि उसके कई बड़े नाम वहां चुनाव हार चुके और कई बड़े नाम वहां विधायक बन चुके, यानी अब वो विधायक अब सांसद नहीं बन सकते, अब वो नहीं लड़ेंगे क्योंकि आपने उनको बना दिया है, उनमें से कई मंत्री भी बन गए हैं। तो अब ये आप किस तरीके से करेंगे, तो ये मतलब भारतीय जनता पार्टी ने जो रणनीति चली थी उसकी रिवर्स रणनीति एक तरीके से कहा जाए वो चलाते हुए कांग्रेस यहाँ जबरदस्त टक्कर देने की कोशिश कर रही है भारतीय जनता पार्टी को राजस्थान में। राजस्थान इसलिए भी महत्वपूर्ण है कि यहाँ 25 की 25 सीटें एक तरीके से कहा जाए वो भारतीय जनता पार्टी के पास थी, यानी 24 भारतीय जनता पार्टी के पास और एक उस समय उनके जो सहयोगी थे आरएलपी यानी हनुमान बेनीवाल उनके पास थी। हालांकि किसान आंदोलन जब चला तो हनुमान बेनीवाल राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन छोड़ करके बाहर चले गए थे और अभी वो अलग चुनाव लड़े हैं, आज़ाद समाज पार्टी के साथ मिलकर के उन्होंने विधानसभा का चुनाव लड़ा, अब वो अपनी पार्टी के वहाँ विधायक हैं, तो वो है। तो इसका मतलब पच्चीस सीटें वहाँ एनडीए को थी। तो अब कांग्रेस की मंशा ये है कि यहाँ भारतीय जनता पार्टी को आधे से भी कम पर लाया जाए और इसलिए तमाम बड़े नाम जो है वहाँ उतारे जा रहे हैं ताकि भारतीय जनता पार्टी को यहीं राजस्थान में कड़ी कड़ी टक्कर दी जाए। तो 11 सीटों पर छत्तीसगढ़ में भारतीय जनता पार्टी को टक्कर दी जाए और 25 सीटों पर राजस्थान में टक्कर दी जाए। यहीं से भारतीय जनता पार्टी को अगर आधे पे भी ले आया जाता है तो ये भारतीय जनता पार्टी के लिए एक ज़बरदस्त सेटबैक होगा, एक ज़बरदस्त चुनौती होगी और भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनने में रोड़े जो है वो यहीं से इन दो राज्यों से ही उठना शुरू हो जाएंगे। इस रणनीति पे कांग्रेस जो है वो काम कर रही है, खासतौर से इन दो राज्यों में, छत्तीसगढ़ और राजस्थान में। मानसी जी।
राजस्थान जी। अच्छा, आपने राजस्थान की बात करें तो राजस्थान में अशोक गहलोत के जो बेटे हैं वैभव गहलोत, उनके लिए कहा जा रहा है कि वो जालोर और सिरोही से शायद उम्मीदवार के तौर पर उनको उतारा जा सकता है। तो आप क्या कहना चाहेंगे अगर वैभव गहलोत का नाम अगर आता है तो?
देखिए, वैभव गहलोत अगर जा, जालौर या सिरोही से लड़ते हैं तो ये अच्छा वहाँ पसंद हो सकते हैं, अच्छा नाम हो सकते हैं, लेकिन अशोक गहलोत को शायद कहा जा रहा है कि वो जोधपुर से लड़ें, ऐसा ऐसा कहा जा रहा है।
हम्म।
और जोधपुर में चूंकि जिस तरीके से वहाँ आमने सामने की टक्कर भी हो सकती है गजेंद्र सिंह शेखावत के साथ, इधर जो एक बिश्नोई जी पूर्व मतलब नेता हैं, भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं, वो विद्रोही स्वर वहाँ अपनाए हुए हैं।
हम्म।
वो उन्नीस सौ अट्ठानवे में अशोक गहलोत के सामने जब लड़े थे तो अशोक गहलोत का जीत का मार्जिन सिर्फ पाँच हज़ार रह गया था। तो वो एक मजबूत नेता है, वो जो है वो सोशल मीडिया पे बार बार जो अपने दुखड़े रो रहे हैं, इसे कभी कहते हैं कि वो कौन कहेगा किसको सुनाए, उन्होंने ट्वीट किया, फिर कि मैं चुनाव की घोषणा हो जाए उसके बाद आखिरी एक ट्वीट करूंगा, यानी कि आखिरी ट्वीट वो क्या करेंगे, भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ कोई बड़ा वो धमाका करेंगे, तो इस तरह की चीज़ हो सकती है।
हम्म। हम्म।
तो वहाँ भारतीय जनता पार्टी के सामने काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें होंगी। इधर गजेंद्र सिंह शेखावत का एक जो है काफ़ी बयान जो है वो वीडियो एक जारी हुआ, वायरल हुआ, जिसमें वो कह रहे हैं कि मैं गहलोत साहब से बहुत कुछ सीखना चाहता हूँ और कभी मौका मिलेगा तो उनके साथ जो है वो चाय पीऊँगा कि, और वो लंबे समय तक यहाँ की राजनीति में रहे, उनसे बहुत कुछ सीखने को है। तो जिनसे आप सीखना चाहते हैं हो सकता है वही आपके खिलाफ वहाँ लड़ने के लिए आ जाएँ। तो ये मतलब भारतीय जनता पार्टी के जो स्टालवर्ट्स हैं उनके खिलाफ कांग्रेस के स्टालवर्ट्स अगर आ जाएंगे तो भारतीय जनता पार्टी के लिए मुश्किलों का सामना करना पड़ सकता है। दूसरा ये कि अगर मान लीजिए दिक्कतें होती भी स्टालवर्ट्स के सामने, तो ये सब विधानसभा के अंदर मौजूद लोग होंगे जो मौजूद हैं और बड़े चेहरे हैं, तो इनके सामने कोई ये संकट नहीं होगा। तो मतलब संकट अब भारतीय जनता पार्टी के सामने किस तरीके से खड़ा करना है, असली रणनीति जो है वो कांग्रेस की ये है। तो भारतीय जनता पार्टी के सामने संकट खड़े किए जा रहे हैं और उसकी अच्छी तैयारी कांग्रेस कर रही है। पूरी तैयारी के साथ जो है कांग्रेस चुनाव में जाना चाहती है, इसलिए लंबा समय भी लिया गया है लिस्ट तैयार करने में और तमाम लोगों से इस पर चर्चा की गई है, संगठन के अंदर चर्चा की गई है, राज्यों की कमेटियों से चर्चा की गई है, राज्यों के अध्यक्षों से चर्चा की गई है, अलग से जो एजेंसियां तैयार लगाई गई उनकी जो सूचनाएं आई हैं उसको उसको सब लिया गया है। तो कुल मिलाकर के एक अच्छी तैयारी के साथ कांग्रेस अब चुनाव में जाना चाहती है। मानसी जी।
बिल्कुल आपने सही कहा कि कांग्रेस ने ये काम अच्छा किया है कि उसने बाकी और पार्टी की तरह, विपक्ष की तरह आ, कह सकते हैं कि बीजेपी की तरह उन्होंने जो अपने दलों से बिना बात किए रातों रात जो है लिस्ट बना ली और अगले दिन जारी कर दी, जिसके बाद नाराजगी देखने को मिली थी। लेकिन अभी जो जिस तरीके से आपको बता दें कि रुझान जिस तरीके से चीजें समझ में आ रही, नाम जो सामने आ रहे हैं उसमें देखा जा रहा है कि कांग्रेस ने जिस तरीके से लिस्ट बनाई है उसमें कई सभी दलों से बैठकर मीटिंग करके चर्चा की है, उसके बाद ही ये लिस्ट तैयार की है और जो नाम शामिल सामने आ रहे हैं ये नाम काफी ज्यादा बड़े नाम हैं और आपको बता दें कि बहुत जल्द ही इस पर जो है घोषणा हो सकती है। आज या कल में ही नाम आपको पता चल जाएंगे कि कौन सा उम्मीदवार कहां से जो है चुनाव लड़ने वाला है। तो अब हम बात करते हैं इसके साथ में जो है दिल्ली की बात करें हम, है ना अमलेंदु जी, तो दिल्ली में जो है कहा जा रहा है कि उदित राज जी हैं जो कि उत्तरी पश्चिम से और जेपी अग्रवाल जो है चांदनी चौक और अलका लांबा चांदनी चौक, मतलब इसमें अभी सस्पेंस है कि मतलब ये दोनों जो जगह है चांदनी चौक से ही और जेपी अग्रवाल और अलका लांबा के बीच में कहा जा रहा है कि इन दोनों में से किसी एक को जो है लोकसभा चुनाव लड़वाया जा सकता है।
हाँ, दिल्ली दिल्ली महत्वपूर्ण है जी।
साथ ही साथ आपको बता दूं कि अरविंद सिंह जो लखवी हैं वो उत्तर पूर्वी दिल्ली से लड़ सकते हैं। तो आप क्या कहना चाहेंगे नामों को लेकर?
देखिए, ये जो जो भी नाम आ रहे हैं, मतलब जैसे चांदनी चौक से जेपी अग्रवाल या अलका लांबा दोनों के नाम आ रहे हैं, दोनों ही अच्छे कैंडिडेट वहाँ हैं और जो भारतीय जनता पार्टी के खंडेलवाल खंडेलवाल साहब हैं उनके मुकाबले बेहतर कैंडिडेट ये दोनों एक तरीके से साबित होंगे।
हम्म। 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 हम्म।
तो ये ये समझा जा सकता है।
हम्म।
और वहाँ से डॉक्टर हर्षवर्धन जो है चांदनी चौक से, वो अपना नमस्ते करके अब क्लिनिक में जा चुके हैं, वो अब तो जा करके अब चिकित्सा करेंगे, अब वो राजनीति नहीं करेंगे, उन्होंने घोषणा कर दी है। तो मतलब थैंक यू मोदी जी बोल चुके हैं, तो वहाँ थैंक यू मोदी जी बोला हुआ है, तो उस थैंक यू मोदी जी बोलने का जो रिएक्शन वहाँ चांदनी चौक की जनता में है उसको किस तरीके से कांग्रेस इनकैश करती है, इस पर कांग्रेस काम कर रही है।
घोषणा कर दी है, बिल्कुल
अलका लांबा एक अच्छा नाम हो सकती हैं, अलका लांबा भी वहाँ से चुनाव लड़ सकती हैं, चूँकि तेज तर्रार हैं, वहाँ से विधायक भी रह चुकी हैं दिल्ली से अलका लांबा, तो वो भी अच्छा हो सकती है। जेपी अग्रवाल वरिष्ठ नेता हैं, एक समय में मुख्यमंत्री पद के दावेदार हुआ करते थे जेपी अग्रवाल, तो जेपी अग्रवाल भी वरिष्ठ नेता हैं और बड़े नेता हैं जेपी अग्रवाल, तो वो भी हो सकते हैं।
दावेदार
तो अगर हो सकता है कि हर्षवर्धन होते तो शायद जेपी अग्रवाल का नाम वहाँ ज़्यादा उससे प्रमुखता से लिया जाता, चूँकि वरिष्ठ नेता के सामने वरिष्ठ नेता। अब जो नए लाए गए हैं खंडेलवाल साहब, खंडेलवाल साहब, तो उनके सामने हो सकता है कि तेज तर्रार नेता अलका लांबा को लेकर के आया जाए। अब कांग्रेस ने वहाँ अपनी क्या रणनीति बनाई है और क्या उसके पास इनपुट्स हैं, उसके आधार पर वो फैसला किया गया हुआ, तो ये अब लिस्ट में नाम आ जाएगा किसको वहां से दिया जा रहा है, ये बहुत जल्दी नाम आ जाएगा। अरविंदर सिंह लवली जो है वो प्रमुख नेता हैं और कांग्रेस के प्रदेश के अध्यक्ष भी हैं अरविंदर सिंह लवली, और वो लगातार जो है पहले, हालांकि पहले तो वो अरविंद केजरीवाल के खिलाफ काफ़ी ज़्यादा मुखर रहा करते थे और अच्छे जुझारू नेता एक तरीके से अरविंदर सिंह लवली हैं। तो अरविंदर सिंह लवली को भी अगर लड़ाया जाता है तो ये एक अच्छा संदेश जो जाएगा और एक अच्छा समन्वय आम आदमी पार्टी और कांग्रेस के बीच में समन्वय के साथ यहाँ लड़ा जाएगा चुनाव दिल्ली में। तो अरविंद केजरीवाल भी जिस तरीके से कह रहे हैं कि इंडिया गठबंधन को सातों की सातों सीटें दे दो, तो फिर एलजी जो है वो कोई एक तरीके से रोड़े नहीं अटका पाएंगे दिल्ली की सरकार के लिए। यानी कि यहाँ लक्ष्य एकदम तय हो गया है, आम आदमी पार्टी और कांग्रेस मिलकर के मजबूती के साथ चुनाव में उतरने जा रहे हैं। आम आदमी पार्टी पहले ही अपने प्रत्याशियों की घोषणा कर चुकी है, कांग्रेस की लिस्ट भी आ जाएगी, इसके बाद फिर एक खुला मैदान हो जाएगा और अच्छे तरीके से यहाँ चुनाव में दोनों दल इकट्ठे होकर के जाएंगे और भारतीय जनता पार्टी के लिए यहाँ मुश्किल होंगी। ये दिल्ली भी वो राज्य है जहाँ सातों की सातों सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास हैं। तो यहाँ भी आम आदमी पार्टी कांग्रेस का पहला लक्ष्य यही है कि किसी भी तरीके से यहाँ भारतीय जनता पार्टी को शिकस्त दी जाए, ताकि उसका दो सौ बहत्तर का आंकड़ा छूने का जो लक्ष्य है उसको जो है छत्तीसगढ़, राजस्थान और दिल्ली में ही कुल मिलाकर के रोकने की कोशिश की जाए। इस रणनीति पे यहाँ कांग्रेस काम कर रही है। जो भी अब तक नाम आए हैं ये अच्छे नाम हैं। उदित राज वहाँ सांसद रह चुके हैं पहले, हालांकि भारतीय जनता पार्टी के सांसद रहे थे, लेकिन वो सांसद रह चुके हैं। अच्छा नाम है उदित राज, देश भर में जाना पहचाना चेहरा है, दलितों के बड़े नेता हैं और दलित मुद्दों को बहुत प्रमुखता के साथ उठाते रहे हैं। तो उस रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी पे एक तरीके से कहा जाए भारतीय जनता पार्टी के सामने दिक्कतें हो सकती हैं उदित राज के नाम के आने के साथ। तो अब देखते हैं कि वहाँ और कौन के नाम, नाम आ सकते हैं। तो ये लेकिन जो अब तक नाम आए हैं, जो हम समझते हैं कि लगभग जो हमने सूचना दी है शायद इस यही जो है कांग्रेस की लिस्ट में होगा, जिस तो सूचना है हम लोगों के पास, तो सूचना के आधार पर हम कह रहे हैं कुछ एक नाम हो सकता है उसमें अदला बदली हो जाए, लेकिन ये नाम लगभग एक तरीके से फाइनल है और अच्छी लड़ाई दिल्ली में भी अब होगी। भारतीय जनता पार्टी को सात में सात सीटें मिलने नहीं जा रही हैं, ऐसा समझा जा सकता है कांग्रेस की लिस्ट जब आएगी उसके बाद, और आम आदमी पार्टी ने जिस तरीके से अपनी लिस्ट जारी की है उसके बाद। मानसी जी।
जी, तो दर्शकों हम आपको बता दें, आज हम आपको बता रहे हैं कि कांग्रेस की जो उम्मीदवारों की लोकसभा चुनाव को लेकर जो सीटें हैं उसकी जो लिस्ट है वो तैयार कर ली गई है, जल्दी उसकी घोषणा हो सकती है। और इस लिस्ट में जिस तरीके से हम आपको नाम बता रहे हैं कि छत्तीसगढ़, राजस्थान और एमपी के हमने आपको नाम बताए। इसी के साथ मैं आपको बता दूं, अब मैं केरल के बारे में बता दूं, केरल से जो है नाम निकलकर सामने आ रहे हैं जिसमें शशि थरूर, रमेश चेन्निथला और चांडी ओमन और राहुल गांधी, इनके जो नाम है ये मुख्य नाम निकलकर आ रहे हैं केरल से। तो अमलेंदु जी, ये जो नाम आए चार निकलकर केरल से, इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे?
देखिए, एक तो ओमन चांडी, चांडी ओमन जो हैं वो जो पूर्व मुख्यमंत्री रहे केरल के ओमन चांडी, उनके बेटे हैं।
हम्म। हम्म।
और राहुल गांधी की जो भारत जोड़ो यात्रा थी उसमें कन्याकुमारी से ही वो लगातार पैदल उनके साथ चलते, पैदल चले हैं और नंगे पैर चले हैं राहुल गांधी के साथ पूरी उन्होंने यात्रा की और महत्वपूर्ण नेता हैं और युवा नेता हैं, तो इसलिए उनको भी लाने का प्रयास केंद्रीय राजनीति में किया जा रहा है, क्योंकि केरल से केंद्रीय राजनीति में भी लोग कांग्रेस के अंदर आते रहे हैं, तो एक महत्वपूर्ण नाम ही है।
हम्म। हम्म। हम्म।
शशि थरूर जो है बड़े नेता हैं, जाहिर सी बात है कांग्रेस अध्यक्ष पद के दावेदार रह चुके हैं, चुनाव लड़ा है उन्होंने कांग्रेस अध्यक्ष पद का, यूएन महासचिव का भी चुनाव लड़ चुके हैं वो, तो बड़े नाम हैं। और ख़ासतौर से अंतर्राष्ट्रीय मामलों पे और अंग्रेजी की वोकेबलरी में शशि थरूर का कोई मानी मतलब कोई कोई तोड़ नहीं है, तो ये समझा जाता है।
तोड़ नहीं है, मतलब हम्म।
तो शशि थरूर को लेकर के हालांकि बहुत से अन्य तरीके के विवाद भी हैं, वो उन विवादों से कोई मतलब नहीं है, उस, उस विवाद का राजनीति में कोई मतलब नहीं है, लेकिन शशि थरूर एक अच्छे कैंडिडेट वहाँ से हैं और लगातार अपने क्षेत्र के लिए शशि थरूर काम करते रहते हैं।
हम्म।
यानी अपने क्षेत्र में और राष्ट्रीय राजनीति में किस तरीके का समन्वय बना के चलना है, ये शशि थरूर की राजनीति से अच्छे तरीके से समझा जा सकता है। तो शशि थरूर एक वहाँ नाम है। रमेश चेन्नीथला यूथ कांग्रेस की राजनीति से आए हैं, यूथ कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष भी रह चुके हैं और बड़ा नाम रमेश चेन्नीथला है, तो रमेश चेन्नीथला को भी लड़ाया जा सकता है लोकसभा का चुनाव, ये हम लोगों के पास सूचना है। राहुल गांधी वायनाड से हैं ही, राहुल गांधी चुनाव लड़ेंगे, वायनाड से लड़ते हैं या सीट बदलते हैं, ये भी देखना होगा। लेकिन अभी तक सूचना ये है कि राहुल गांधी को वायनाड से ही फाइनल किया जा रहा है, केरल में, मतलब कहीं और से भी लड़ सकते हैं, ये भी अमेठी को लेकर भी चल रहा है कि अमेठी से राहुल गांधी, मतलब अमेठी और वायनाड दोनों से फिर लड़ सकते हैं, जैसा कि 2019 में लड़े थे, तो वायनाड से तो अब मतलब है भी एक तरीके से है।
अमेठी को लेकर भी चल रहा चल रही है हाँ। हम्म। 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 हम्म।
दूसरा जो एक जो आपने नाम बताया उनका,
शशि थरूर और रमेश चेन्निथला।
हाँ शशि थरूर का, तो शशि थरूर पर हमने चर्चा कर ली, राहुल गांधी की बात हो ही गई।
हम्म रमेश।
तो ये चार नाम, बड़े नाम जो हैं ये वहाँ से आ रहे हैं केरल से। तो केरल देखिए, केरल में स्थिति क्या है, केरल में लड़ाई आमने सामने वहाँ लेफ्ट फ्रंट और कांग्रेस की है।
बिल्कुल।
मज़े की बात यह है कि लेफ्ट फ्रंट और कांग्रेस दोनों इंडिया गठबंधन में शरीक हैं।
हम्म।
तो यानी कि राष्ट्रीय राजनीति राजनीति में आकर के जब दिल्ली में सरकार बनाने की बारी आएगी तब तो दोनों एक होंगे, लेकिन केरल में जाकर के दोनों एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे। और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी वहां जाकर के ये वार कर रहे थे अभी जब गए थे केरल के दौरे पे कि यहाँ यहाँ आकर के लड़ते हैं और दिल्ली में जाकर के एक हो जाते हैं। तो दिल्ली में जाकर के एक हो जाते हैं तो, तो दिल्ली में शत्रु जो है वहाँ भारतीय जनता पार्टी हो जाती है, इसलिए दिल्ली में दोनों आकर के हो जाते हैं क्योंकि दोनों का शत्रु एक है।
हम्म।
तो यानी कि जो कहावत है कि शत्रु का शत्रु मित्र होता है, तो यही स्थिति हो जाती है कि कांग्रेस का शत्रु भारतीय जनता पार्टी है राष्ट्रीय राजनीति में और वाम दलों का शत्रु भी भारतीय जनता पार्टी राष्ट्रीय राजनीति में, तो यहाँ शत्रु का शत्रु मित्र हो जाता है। तो दिल्ली में आकर के दोनों शत्रु जो केरल में एक दूसरे के शत्रु हैं, यानी कांग्रेस और लेफ्ट फ्रंट, वो दोनों शत्रु दिल्ली में आकर के एक कॉमन शत्रु के सामने एक हो जाते हैं। तो यानी शत्रु का शत्रु मित्र होता है, उसका बहुत अच्छी मिसाल केरल से समझी जा सकती है कि किस तरीके से कांग्रेस और लेफ्ट फ्रंट आपस में एक दूसरे के खिलाफ लड़ेंगे केरल में, लेकिन जब दिल्ली की बारी आएगी तो बीस की बीस सीटें लेकर के इंडिया गठबंधन यहाँ मौजूद होगा दिल्ली में। तो ये भी भारतीय जनता पार्टी के लिए एक चुनौती एक तरीके से होगी। तो केरल की राजनीति को इस तरीके से समझा जा सकता है। मानसी जी।
जी बिल्कुल, आपने सही कहा कि किस तरीके से कांग्रेस जो है लगातार जो है अपनी जो तैयारी एकदम मजबूत कर दी है। लोकसभा चुनावों के लिए उन्होंने लिस्ट भी तैयार कर दी है। 10 राज्यों में 60 उम्मीदवारों की जो लिस्ट है उन्होंने तैयार कर ली और जल्द ही उसकी घोषणा हो सकती है। आज शाम तक भी हो जाए या हो सकता है अभी हो जाए या फिर कल भी हो सकती है, क्योंकि कल मीटिंग हुई थी और कल इस पर चर्चा की गई थी। नाम कौन कौन से थे उसकी सूची अभी हमारे पास है, लेकिन अभी हम आपको नहीं बोल सकते कि हाँ ये कन्फर्म है जब तक घोषणा नहीं हो जाती है। इसी के साथ में अमलेंदु, जब हम चलते हैं मध्य प्रदेश में, मध्य प्रदेश में जो है नकुलनाथ को लेकर काफी ज्यादा चर्चा हो रही थी और कमलनाथ के लिए भी। तो कमलनाथ और नकुलनाथ की जो कह सकते हैं कि कमल आ, कमल कमलनाथ तो मना कर रहे थे, बीच में चर्चा ये निकल कर आई थी कि वो नहीं लड़ेंगे, लेकिन हालांकि वो सब गलत था। लेकिन नकुलनाथ जो है छिंदवाड़ा से लड़ सकते हो, साथ ही साथ कांतिलाल भूरिया झाबुआ और मीनाक्षी नटराजन मंदसौर से और अरुण यादव जो है खंडवा से लड़ सकते हैं। तो ये जो नाम है इनके बारे में आप क्या कहना चाहेंगे? एमपी में कैसी इनकी छवि और किस तरीके से इनकी मजबूत पकड़ है मध्य प्रदेश में?
देखिए, कांतिलाल भूरिया बहुत वरिष्ठ नेता हैं, आदिवासी नेता हैं और मजबूत नेता हैं कांग्रेस के। तो कांतिलाल भूरिया बहुत अच्छा नाम है, मुझे लगता है ये बहुत मजबूत नाम कांग्रेस ने ये दिया है, लिस्ट में आता है, जैसी हम लोग की सूचनाएं हैं तो उस लिस्ट में ये नाम आएगा कांतिलाल भूरिया का, तो एक बहुत महत्वपूर्ण नाम कांतिलाल भूरिया का होगा।
हम्म। हम्म।
इसी तरीके से जो आपने एक और नाम दिया उनका मीनाक्षी नटराजन मंदसौर से, वो पहले भी मंदसौर से लोकसभा की सदस्य रह चुकी मीनाक्षी नटराजन।
मीनाक्षी नटराजन जी। हम्म।
मीनाक्षी नटराजन एनएसयूआई की राजनीति से निकल करके आई हैं, छात्र राजनीति से निकल करके आई हैं, और जो वहाँ का लेडी गर्ल्स कॉलेज है इंदौर का, वहाँ से उन्होंने अपनी राजनीति शुरू की।
हम्म। हम्म।
तो मीनाक्षी नटराजन भी बहुत मजबूत नाम है और एक तरीके से कहा जाए वो राहुल गांधी की जो कोर टीम हुआ करती थी उस टीम का सदस्य रही हैं। हालांकि बीच में कुछ नाराज़ थी मीनाक्षी नटराजन, लेकिन अब वो नाराज़गी नहीं है और वो चुनाव लड़ने की इच्छुक हैं और शायद मंदसौर से वो चूंकि लोकसभा की सदस्य रही भी हैं और उनका मजबूत जनाधार है, तो उनके नाम पर एक तरीके से कहा जाए वो मोहर लग चुकी है, ऐसा हम समझ सकते हैं जो हम लोगों के पास सूचनाएं हैं। तो बाकी अब क्या होगा वो तो देखा जाएगा। आप क्या करें, महत्वपूर्ण जो चर्चा है वो नकुलनाथ और कमलनाथ को लेकर के है।
बिल्कुल।
तो नकुलनाथ और कमलनाथ जो हैं इनको लेकर के जो चर्चाएं हैं, तो नकुलनाथ अभी एक छिंदवाड़ा में एक पोस्टर जो था वो लगा हुआ था, वो पता नहीं पोस्टर किसने लगवाया था, भारतीय जनता पार्टी ने लगवाया था या नकुलनाथ ने लगवाया था या उनके समर्थकों ने लगवाया था, क्या कहा नहीं जा सकता है। उसमें महाशिवरात्रि की बधाई दी गई थी और उसमें नकुलनाथ सांसद लिखा हुआ था और कमलनाथ भावी मुख्यमंत्री उस पर लिखा हुआ था। तो इसको लेकर के बहुत चर्चाएं चली थी कि क्या फिर जो है कोई पाला बदल की कुछ गड़बड़ी चल रही है।
हम्म।
हालांकि कमलनाथ ने उसको लेकर के सिरे से नकार दिया था, कहा था हम कहीं नहीं जा रहे हैं, हम कांग्रेस के साथ रहेंगे। और फिर उन्होंने ये भी कहा था कि उनका एक कांग्रेस कार्यकर्ताओं के साथ उन्होंने जूम मीटिंग की थी, उसमें उन्होंने ये भी कहा था कि हमको जल्दी से जल्दी अपने नाम घोषित कर देने चाहिए ताकि हम लोग मतलब जो भी जिनको भी लड़ना है वो चुनाव की तैयारियाँ करें।
बिल्कुल।
तो एक तरीके से मतलब मजबूती देने की कमलनाथ ने बातचीत की थी।
करें, बिल्कुल।
अब ये कांग्रेस नेतृत्व का मसला है कि वो उन्होंने कितना कमलनाथ के ऊपर अब भरोसा किया है, क्योंकि जो एक संशय की स्थिति कमलनाथ को लेकर के उठ गई थी उसको देखते हुए, हालांकि अब समझा यह जा रहा है कि कमलनाथ जो है वो उन पर दबाव ये है कि आप भले ही नकुलनाथ को ना लड़ाइए लेकिन आपको तो लड़ना है, चूंकि हम बड़े नाम जो हैं उनको सबको इस समय सारा लक्ष्य जो है वो सीट सीट जीतना है और किस तरीके से सीट जीतना इस पे है।
हम्म। लड़ना ही है। बड़े नामों पर है। हम्म।
किसी का एडजस्टमेंट का कोई मसला नहीं है, तो एडजस्टमेंट की बात अब नहीं होगी कि नकुलनाथ को एडजस्ट कर दो या किसी को एडजस्ट कर दो, अब एडजस्टमेंट की बात नहीं है। तो इसलिए कमलनाथ के ऊपर जोर है कि उनको लड़ाए। इसी तरीके से दिग्विजय सिंह के ऊपर भी मतलब दबाव कहा जा रहा है कि दबाव है कि आपको लड़ना चाहिए।
कहा जा रहा है। हम्म, दबाव। हम्म, हम्म।
हालांकि दिग्विजय सिंह अभी राज्यसभा के सदस्य हैं, लेकिन ये दबाव है कि ठीक है राज्यसभा फिर देखी जाएगी, अभी आपको इसमें लड़ना है।
हम्म।
तो, तो ये ये दबाव उनके दिग्विजय सिंह के ऊपर भी हो सकता है एक तरीके से।
लड़ना है।
तो ये ये कई बड़े नाम जो हैं जिस तरीके से सामने आ रहे हैं। तो मीनाक्षी नटराजन, कांतिलाल भूरिया और ये अपने अरुण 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 यादव बहुत महत्वपूर्ण नेता हैं और अरुण यादव पहले जो उप मुख्यमंत्री रहे वहाँ मध्य प्रदेश के सुभाष यादव उनके बेटे हैं और बहुत मजबूत नेता, खासतौर से ओबीसी के बड़े नेता है वहाँ एक तरीके से अरुण यादव समझे जाते हैं और एक समय में मुख्यमंत्री के दावेदार भी समझे जाते थे अरुण यादव।
अरुण यादव।
सुभाष यादव भी समझे जाते थे, वो तो खैर उप, उप मुख्यमंत्री रहे भी थे सुभाष यादव, लेकिन अरुण यादव वो मजबूत नेता हैं मध्य प्रदेश के। तो अरुण यादव अभी अरुण जब गए थे राहुल गांधी अपनी भारत जोड़ो न्याय यात्रा के दौरान मध्य प्रदेश, तो मल्लिकार्जुन खड़गे से और अरुण यादव की बातचीत का एक चित्र जो है वो बहुत ज़्यादा वायरल हुआ कि इसके क्या माने।
हम्म।
तो उसका मानना यही है कि अरुण यादव से कहा जा रहा है कि आप अब लोकसभा का चुनाव लड़िए, चूँकि दिल्ली में अब आपकी आवश्यकता है। राजस्थान मध्य प्रदेश में तो सरकार बन चुकी है भारतीय जनता पार्टी की।
बन चुकी है।
देखिए मध्य प्रदेश भी एक महत्वपूर्ण राज्य कांग्रेस के लिए क्यों है, उसके दो कारण हैं।
हम्म।
एक तो ये कि अभी वहाँ सरकार हटी है, मतलब कांग्रेस हारी है वहाँ, मध्य प्रदेश में फिर से भारतीय जनता पार्टी की सरकार बन गई है।
हम्म।
जिस तरीके की परिस्थितियां राजस्थान में कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी के सामने हैं, ठीक उसी तरीके की लगभग परिस्थितियां कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों के सामने इस समय मध्य प्रदेश में भी हैं।
हम्म। हम्म।
मध्य प्रदेश में शिवराज सिंह चौहान लगातार एक तरीके से बगावती सुर अपनाए हुए थे और तमाम नेता जो है वहाँ, जैसे प्रहलाद सिंह पटेल हैं जो केंद्रीय मंत्री थे, अब जाकर के वहाँ उनको राज्य में मंत्री बना दिया गया है।
हम्म। हम्म।
उन्होंने कई बार जो था वो कैबिनेट की मीटिंगों का बहिष्कार किया और इसकी मतलब एक तरीके से कहा जाए उसकी सूचना उन्होंने पोस्ट कर दी अपने सोशल मीडिया पर कि मैं आज वहाँ मौजूद नहीं था और वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए मैं जुड़ा, इस तरीके की बात है। तो यानी मध्य प्रदेश में भी डॉक्टर मोहन यादव को जो भारतीय जनता पार्टी ने मुख्यमंत्री बनाया है, तो उनके विरुद्ध तमाम बड़े स्टालवर्ट्स जो समझे जा सकते हैं, बड़े नेता जो समझे जा सकते हैं भारतीय जनता पार्टी के, वो एक तरीके से बगावती सुर अपनाए हुए हैं। उनमें शिवराज सिंह चौहान का भी नाम है, तो शिवराज सिंह चौहान को विदिशा से लड़ाने का आदेश हो चुका है कि लोकसभा से चुनाव लेंगे।
हम्म।
हालांकि शिवराज सिंह चौहान बाबा ये कह रहे थे कि मैं जो वो छोड़ के नहीं जाऊंगा मध्य प्रदेश। तो अब ये ये एक तरीके से संदेश देने की कोशिश की जा रही है कि भारतीय जनता पार्टी के अंदर सब ठीक ठाक है, बड़े नाम लड़ रहे हैं।
मध्य प्रदेश, बिल्कुल
तो भारतीय जनता पार्टी के सामने भी वहाँ दिक्कत यह है कि आपने कई बड़े नेता अपने जो थे वो विधानसभा में उतार दिए, वो मंत्री भी बन गए, तो इसका मतलब वो लोग नहीं लड़ेंगे, उनमें से कुछ हार गए जो बड़े बड़े नाम थे।
नहीं लड़ेंगे।
अब वो हार गए तो वो किस तरीके से जाएंगे, जब आप विधानसभा का ही चुनाव हार गए तो आप किस तरीके से अब लोकसभा में जाएंगे। तो भारतीय जनता पार्टी के सामने मध्य प्रदेश में संकट इस तरीके का है। तो कांग्रेस यहाँ भारतीय जनता पार्टी के संकट में जो प्रधानमंत्री का नारा है आपदा में अवसर, तो इस आपदा में अपने लिए अवसर खोज रही है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ किस तरीके से बड़े और मजबूत नामों को उतारा जाए और भारतीय जनता पार्टी को मध्य प्रदेश में भी शिकस्त दी जाए। मध्य प्रदेश की उनतीस सीटों में से एक सीट सिर्फ कांग्रेस के पास है, छिंदवाड़ा की, जिस जहाँ से नकुलनाथ हैं वो उनके पास है, और बाकी अट्ठाईस सीटें भारतीय जनता पार्टी के पास हैं फिलहाल।
हम्म।
तो कांग्रेस की कोशिश ये है कि यहाँ भारतीय जनता पार्टी को दस सीटों के अंदर समेटने की कोशिश की जाए। दूसरा है कि वहाँ जिस तरीके से जीतू पटवारी को अध्यक्ष बनाया गया है कांग्रेस का, और बहुत मजबूत तरीके से, मजबूती से जीतू पटवारी वहाँ काम कर रहे हैं, मजबूत नेता है, लड़ाकू नेता है, युवाओं के बीच उनका अच्छा असर है, तो वो जिस तरीके से काम कर रहे हैं, तो इसका जो एक अच्छी टीम इस समय जो कांग्रेस की तैयार हुई है मध्य प्रदेश में, उस टीम का भी फायदा लिया जाए, उसकी मेहनत का फायदा लिया जाए, बड़े नामों के प्रभाव का फायदा लिया जाए।
हम्म। हम्म। बिल्कुल
इस रणनीति को मिलाकर के इस समय कांग्रेस मध्य प्रदेश में चुनाव में जा रही है। तो भारतीय जनता पार्टी के लिए मध्य प्रदेश में भी चुनाव काफी कठिन होने जा रहा है, ऐसा इसको समझा जा सकता है जिस तरीके से लिस्ट आने वाली है कांग्रेस की, इसको देखते हुए। मानसी जी।
बिल्कुल आपने सही कहा कि मध्य प्रदेश में जिस तरीके से राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा थी, वहां पे किस तरीके का जनसैलाब था और आपने जैसे नाम लिए लोगों के, उन लोगों का काफी ज्यादा जो कह सकते हैं पकड़ राज्य वो मध्य प्रदेश में, और भारत जोड़ो न्याय यात्रा थी राहुल गांधी की, जो अभी अभी अब एमपी से निकलकर जो है राजस्थान में आई है, तो एमपी में काफी ज्यादा जनसैलाब देखा गया था और ये जो नाम अभी जो लिस्ट सामने आई है, इस लिस्ट में जो नाम दिए जा रहे हैं उनकी पकड़ काफी ज्यादा एमपी में है। तो एक तरीके से कह सकते हैं कि लोकसभा चुनावों के लिए जो कांग्रेस ने है काफी ज्यादा तैयारी अच्छी कर ली है और जो लिस्ट तैयार करके दी है उससे तो वाकई में लग रहा है कि उनकी तैयारी पूरी हो चुकी है। क्या कहना चाहेंगे आप इस पर?
देखिए, तैयारी पूरी नहीं हो चुकी है और ये पहली सूची के जरिए वो ये संदेश देने की कोशिश करेगी कांग्रेस कि उसकी लड़ने की अच्छी तैयारी है और अच्छे नाम देने की कोशिश।
बिल्कुल।
भारतीय जनता पार्टी की जो सूची जारी हुई, उस सूची के जारी होती दो लोगों ने चुनाव लड़ने से मना कर दिया।
बिल्कुल।
पवन सिंह को आपने दिया, उन्होंने सूची मतलब जारी होने के 24 घंटे के अंदर मना कर दिया कि हम नहीं लड़ेंगे, thank you Modi ji बोल दिया।
हम्म हम्म हम्म। नहीं लड़ेंगे, बिल्कुल। हम्म।
ऐसी बाराबंकी से उपेंद्र रावत, उन्होंने नमस्ते कर दिया आपको। तो दो नाम तो आपके आपने उसमें दिए, उन्होंने इनकार कर दिया लड़ने से। तो भारतीय जनता पार्टी जो कहावत है कि first impression is the last impression, तो फर्स्ट इंप्रेशन भारतीय जनता पार्टी की लिस्ट का जो था वो खराब गया लोगों के बीच में कि यहाँ लोग चुनाव लड़ने के लिए तैयार नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल। बिल्कुल। खराब गया।
कांग्रेस जो लिस्ट लेकर के आ रही है वो फर्स्ट इंप्रेशन ये देना चाहती है कि कांग्रेस मजबूती के साथ चुनाव में जा रही है, उसकी तैयारियां पूरी हैं और उसने अच्छा होमवर्क नामों को तय करने के लिए किया है और आपसी समन्वय उसने नेताओं के बीच में, सीईसी के बीच में, सीडब्ल्यूसी के बीच में और कार्यकर्ताओं के बीच में, यानी अच्छे समन्वय के साथ कांग्रेस चुनाव में जा रही है, मुद्दों के साथ चुनाव में जा रही है और अच्छे नामों के साथ जा रही है और पहला लक्ष्य लेकर के जा रही है कि जो भी हम घोषणा करें वो चुनाव जीतने वाले लोग हों, भारतीय जनता पार्टी को हराने की उनके अंदर क्षमता हो, संगठन का उनके उनको सहयोग मिले और जनता का भी सहयोग मिले, ऐसे नाम तय करने की कोशिश कांग्रेस की पहली लिस्ट में की गई है जो कि आज या कल में जारी हो सकती है।
किया है, बिल्कुल।
मानसी जी।
बिल्कुल आपने ठीक कहा अमलेंदु जी, क्योंकि जिस तरीके से बीजेपी ने जो लिस्ट तैयार कर रही थी उससे पहले तो गौतम गंभीर ने मना कर दिया था कि हमें चुनाव नहीं लड़ना है, लेकिन जब कांग्रेस की कल मीटिंग भी हुई और कई दिनों से जो अभी जो कल मीटिंग भी हुई और जो नाम अब शामिल निकलकर सामने आ रहे हैं उसमें अभी तक कांग्रेस की तरफ से ऐसा किसी का कोई बयान नहीं आया नेता का, और बहुत ही जो नामों को जब इन्होंने तैयार किया, होमवर्क काफी ज्यादा अच्छा किया, सभी दलों से कह सकते हैं चर्चा की है उन्होंने, जाति का ध्यान रखा गया है और कौन कौन क्या क्या कर सकता है, किसकी पकड़ किस क्षेत्र में, उसके हिसाब से जो है नामों की घोषणा की गई है।
हाँ देखिए, और देखिए भारतीय जनता पार्टी ने कोई तैयारी नहीं की उसकी, एक मतलब एक ये, ये जिन्होंने नाम वापस ले लिए वो तो नाम वापस ले ही लिया, लड़ने से इनकार कर दिया।
हम्म। हम्म हम्म।
इसका मतलब कि भारतीय जनता पार्टी ने जिन लोगों के नाम घोषित किए आपने उनसे भी बात नहीं की।
हम्म।
मतलब जो पर्ची सिस्टम भारतीय जनता पार्टी में है, मोदी जी के मन को कोई भाग गया, उन्होंने उसकी घोषणा कर दी, पर्ची उसकी निकल आई।
हम्म। घोषणा कर दी, बिल्कुल।
तो उस पर्ची निकालने से आपको नुकसान हुआ, आपका पहला इंप्रेशन खराब गया कि आप किस टिकट पे चुनाव लड़ना नहीं चाहते हैं, वरना ऐसा कौन होगा जो भाई अगर आज आज कोई मुझसे कहे कि आप चुनाव लड़ लीजिए तो मैं क्यों लड़ने से इनकार करूंगा, उसके पीछे कोई कारण होंगे ना।
खराब गया।
तो कारण, कारण क्या होंगे कि मुझे लगेगा कि मैं चुनाव जीतने की स्थिति में नहीं हूँ या पार्टी जो है वो, वो सरकार बनाने की स्थिति में नहीं है, यही दो कारण तो हो सकते हैं, और क्या कारण हो सकता है?
हम्म। और क्या, बिल्कुल।
या आप उस क्षेत्र में नए हैं, वहां आपकी कोई पकड़ नहीं है, कार्यकर्ता आपका विरोध करेंगे, वहां जिसको टिकट मिलना था उसका टिकट कट रहा है, तो ये आधार थे।
हम्म।
इसका मतलब संदेश ये गया कि भारतीय जनता पार्टी ने तैयारी नहीं की है। दूसरा जो असम को लेकर के जो हुआ कि आपने वहां उन उन सीटों पर आपने प्रत्याशित घोषित कर दिए जो सीटें थी ही नहीं, परिसीमन हो चुका, वहां सीटें बदल चुकी हैं और आपने उनको लेकर के आपने जारी कर दिया।
हम्म थी ही नहीं, बिल्कुल। बदल चुकी हैं,
इसका मतलब आपका कोई होमवर्क था ही नहीं, आपने पर्ची निकाली, चूंकि आपके पास पुराना डाटा था, आपने उस पर अपना नाम घोषित कर दिए।
था ही नहीं, बिल्कुल।
तो इसका मतलब क्या है कि भारतीय जनता पार्टी की तैयारी चुनाव को लड़ने के लिए गंभीर नहीं है। या तो आपका भरोसा किन्हीं और चीज़ों पर है कि आपके पास मशीनों का सहारा है या कुछ कुछ, कुछ और चीज़ें हैं, उसके सहारे आप चुनाव में जा, जाना चाहते हैं। और अगर ऐसा नहीं होता तो आप अच्छा होमवर्क करते और इतनी, इतनी जल्दबाजी और हड़बड़ी नहीं दिखाते कि आप एक सौ पचानवे की लिस्ट जारी करें, उसमें ग्यारह सीटें जो हैं आप एक राज्य से घोषित करते हैं और वहाँ ऐसी सीटें भी होती हैं उनमें से तीन जो सीटें हैं ही नहीं, ये ये होता है।
है ही नहीं है,
और आपके दो जिन्हों जिनके नाम आपने घोषित किए वो चुनाव लड़ने से इनकार कर देते हैं और आपकी लिस्ट जारी होने से पहले ही जो है वो एक जो सांसद जो है वो ट्वीट करके thank you Modi ji बोल देते हैं और दूसरे जिनका लिस्ट में नाम नहीं आता है वो कहते हैं अब मैं राजनीति छोड़ रहा हूँ, अब मेरा इंतजार जो है मेरा क्लिनिक कर रहा है।
इनकार करते हैं। हम्म।
तो ये है, तो ऐसी चीज़ें नहीं हो इसके लिए कांग्रेस ने अच्छी तैयारियाँ की हैं और लिस्ट आएगी तो उसके बाद फिर चर्चा होगी। क्योंकि कांग्रेस, देखिए एक तो ये कहावत है ना कि दूध का जला छाछ फूक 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 के।
छाछ भूख, बिल्कुल।
2014 के लोकसभा चुनाव में क्या हुआ था, यहीं नोएडा से जहां हम लोग अपना, अपना कार्यक्रम कर रहे हैं, यहां से घोषित किए गए थे रमेश चंद तोमर कांग्रेस की तरफ से, और आखिरी समय में वो भाग गए भारतीय जनता पार्टी में।
हम्म।
ये हुआ। इसी तरीके से राजस्थान मध्य प्रदेश में एक हुआ था, एक कोई आईएएस अफसर थे शायद, मुझे नाम ध्यान नहीं आ रहा, भगीरथ प्रसाद या क्या क्या कुछ तरीके से, वो बाद में चले गए भारतीय जनता पार्टी में। इस तरीके का हुआ। तो ये जिस तरीके है, तो इस तरीके की चीज़ें ना होने पाए, इसको लेकर के कांग्रेस ने बहुत अच्छे तरीके से इस बार बताया जाता है कि उसने तैयारियां की हैं। दूसरी जिस तरीके से चर्चाएं चलती रहती हैं कि भारतीय जनता पार्टी तमाम लोगों के संपर्क में रहती है, तो ये भी इस एक तरीके से कहा जाए कि कांग्रेस ने ये अपने सोर्सेस से पता करवाया है कि किस किस के संपर्क कहाँ कहाँ चल रहे हैं, कौन कौन किससे संपर्क चल रहा है। मतलब स्थिति ये है कि एक हाईकोर्ट का जज जो है वो कह रहा है, जज रहते हुए कह रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी के संपर्क में है और भारतीय जनता पार्टी उससे संपर्क कर रही है और वो चुनाव लड़ेगा भारतीय जनता पार्टी से। वो जज रहते हुए जब ये बात कर रहा है तो आप समझ सकते हैं कि किस तरीके की स्थितियां देश के अंदर बन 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 चुकी हैं।
बताइए, बिल्कुल बन बन चुकी हैं।
तो इससे किस तरीके से लड़ा जाए और कैसे मजबूत लोग लड़े जाए, खासतौर से हिमाचल प्रदेश का भी जो हाल ही में एपिसोड हुआ उसको, उससे भी काफ़ी सबक जो है वो कांग्रेस को मिला है। तो मतलब कई सबक लेकर के कांग्रेस जो है वो इस बार चुनाव में जाना चाहती है और अच्छे तरीके से तैयारी करके जाना चाहती है। बाकी जब चुनाव घोषित हो जाएगा उसके बाद से परिस्थितियां बहुत सी बदलेंगी। देश के अंदर एक हवा बन रही है, उस हवा को भारतीय जनता पार्टी भी अच्छे तरीके से भांप रही है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हवा चल रही है। कांग्रेस भी इस बात को समझ रही है कि भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ हवा है, उस हवा को किस तरीके से अपने पक्ष में मोड़ा जाए इसको लेकर भी काम कर रही है। राहुल गांधी ने जिस तरीके से कल घोषणाएं की हैं युवा न्याय को लेकर के, आज भी उसमें कुछ घोषणाएं हुई हैं, किस तरीके से तीस लाख नौकरियां जो है वो सरकारी पुल की वो सरकार में आती ही घोषित की जाएंगी, किस तरीके से अप्रेंटिस एक्ट लाया जाएगा, एक साल की पक्की गारंटी दी जाएगी कि आपको एक साल नौकरी मिलेगी, आप उसमें काम भी सीखेंगे, यानी आपको जो काम सीखने का है वो सीख सिखाया भी आपको जाएगा और उस काम सीखने के दौरान आपको एक तरीके से भत्ता भी दिया जाएगा ताकि आप आगे कहीं नौकरी के लिए जाएँ तो आपको देखिए जो अग्निवीर योजना सरकार की मतलब मोदी सरकार की, उसमें क्या है कि भाई तीन साल चार साल की वो कुल योजना है, तो चार साल की कुल योजना में फिर आपको घर भेज दिया जा रहा है वापस, यानी आगे आपकी नौकरी के लिए कोई वो फ्यूचर फ्यूचर में कुछ पता ही नहीं है।
हम्म। बिल्कुल। हम्म हम्म। बिल्कुल। फ्यूचर का कुछ पता ही नहीं है। हम्म।
यहाँ क्या है, यहाँ आपको एक वर्ष दिया जाएगा कि आप काम सीखिए और काम सीखने के साथ साथ अपने अंदर कौशल लाइए, आपके पास एक साल का एक्सपीरियंस होगा और उस एक साल के एक्सपीरियंस के दौरान आपको भत्ता भी दिया जाएगा ताकि आप अपने खर्चे भी कर सकें, आगे की आप तैयारी अपनी कर सकें। कुछ परीक्षाओं के अगर भरे जाने हैं फॉर्म वगैरह तो आप उनको भरें और आपके पास एक मतलब कहीं आप जाएं, चाहे निजी क्षेत्र में भी जाएं, तो आपके पास एक एक्सपीरियंस हो कि आपने एक साल कोई एक्सपीरियंस किया है। तो ये जो है एक अच्छी योजना लेकर के आई। तो इन योजनाओं के सहारे जिस तरीके से कांग्रेस जाना चाहती है और उसके और जो घोषणा पत्र आएगा जिस पर हम लोगों ने कल चर्चा की थी अच्छे तरीके से कि घोषणा पत्र में क्या क्या हो सकता है, उन सबको लेकर के तो एक माहौल बनाने की जो कांग्रेस कोशिश कर रही है, तो उस माहौल में उसके कैंडिडेट किस तरीके से एक इजाफा करें, इसको लेकर के अब कांग्रेस आगे बढ़ना चाह रही है।
हम्म हम्म हम्म। हम्म। बिल्कुल बिल्कुल अमलेंदु जी, आपने जिस तरीके से हमें जानकारी दी कि ये जो लिस्ट है, आपको बता दें कि कांग्रेस जो है जल्द ही जारी कर सकती है। कल बात हुई थी, कल बैठक हुई थी, इस पर चर्चा की गई तो उम्मीदवारों की लिस्ट बनाई गई, बस उनकी घोषणा होना बाकी रहेगी और इसी पर आज जो है अमलेंदु जी ने चर्चा की हमारे साथ। अमलेंदु जी, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। दर्शकों, जिस तरीके से जो कांग्रेस है जो आगे बढ़ रही है, अपनी पार्टी की जो है उम्मीदवारों की लिस्ट जो है जल्द ही जारी कर सकती है और कहीं ना कहीं कह सकते हैं कि बीजेपी ने जो पर्ची सिस्टम रखा है वो उसकी गले की फांस की कह सकते हैं ना कि गले की हड्डी बन चुकी है। तो वहीं अब देखा जा रहा है कि कांग्रेस जो है लगातार आगे बढ़ती जा रही है और जल्द ही जो है अपने उम्मीदवारों की लिस्ट घोषित कर सकती है। तो दर्शकों, आज के इस Khari_Khari में इतना ही। कल फिर एक नए मुद्दे के साथ हाजिर होंगे।